Spectrophotometer क्या होता है, इसका एप्लीकेशन क्या होता है, इसका प्रोसीजर क्या होता है, ये कौन से प्रिंसिपल पर वर्क करता है, पूरा प्रोसेस आज के इस वीडियो में देखेंगे। तो बिना देरी के आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसका इंट्रोडक्शन देखिए, spectrophotometer एक इलेक्ट्रिक डिवाइस होता है। कौन सा डिवाइस होता है? एक इलेक्ट्रिक डिवाइस होता है जिसका यूज़ किसी कलर सॉल्यूशन की इंटेंसिटी का मेजरमेंट करने के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? किसी भी कलर सॉल्यूशन है उसका इंटेंसिटी एंड डेंसिटी को पता करने के लिए spectrophotometer का यूज़ किया जाता है। ठीक है, प्रिंसिपल देखिए, spectrophotometer Beer's and Lambert's law के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। कौन से? बियर्स लॉ और लैम्बर्ट्स लॉ है, उसी के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। उसी के प्रिंसिपल पे colorimeter भी वर्क करता है, उसी में spectrophotometer भी वर्क करता है। ठीक है, यह लाइट एनर्जी को क्या करता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। लाइट एनर्जी को क्या करता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अब बियर्स लॉ देखिए, बियर्स लॉ है जब मोनोक्रोमैटिक लाइट को किसी होमोजीनस सॉल्यूशन से, किसको? मोनोक्रोमैटिक लाइट को, किसको? मोनोक्रोमैटिक लाइट को क्या करते हैं? किसी होमोजीनस सॉल्यूशन से पास आउट कराते हैं, तो क्या होता है? लाइट एब्जॉर्प्शन की पावर जो होती है सॉल्यूशन के कंसंट्रेशन, सॉल्यूशन के कंसंट्रेशन के प्रपोजनल होती है। ठीक है, जब किसी मोनोक्रोमैटिक लाइट को किसी होमोजीनस सॉल्यूशन से क्या कराते हैं? पास आउट कराते हैं, तो क्या होता है? जो लाइट एब्जॉर्प्शन की पावर है वो सॉल्यूशन के कंसंट्रेशन के प्रपोजनल होती है। ठीक है, अब लैम्बर्ट्स लॉ देखिए, ये क्या होता है? जब किसी होमोजीनियस सॉल्यूशन को क्या करते हैं? मोनोक्रोमैटिक लाइट से पास आउट कराते हैं। किससे पास आउट कराते हैं? मोनोक्रोमैटिक लाइट से पास आउट कराते हैं, तो क्या होता है? तो light absorption absorption power solution के थिकनेस के, देखिए जो बियर्स लॉ था वो क्या था? वो कॉन्सेंट्रेशन के प्रपोजनल था। ये क्या है? ये थिकनेस के प्रपोजनल होता है। ठीक है, अब देखिए दोनों को हम मिक्स करते हैं, दोनों ला को, तो क्या होता है? जब किसी मोनोक्रोमैटिक लाइट को किसी होमोजीनियस सॉल्यूशन से पास आउट कराया जाता है तो लाइट ऑब्जॉर्प्शन पावर सॉल्यूशन की क्या होता है? थिकनेस, थिकनेस और कंसंट्रेशन के क्या होगा? प्रपोर्शनल होता है। थिकनेस कौन होता है? लैम्बर्ट्स लॉ थिकनेस पे वर्क करता है और जो बियर्स लॉ है वो कंसंट्रेशन पे वर्क करता है। तो थिकनेस और कंसंट्रेशन दोनों के क्या होगा? प्रपोर्शनल होगा। ठीक है, अब देखिए there are two type of spectrophotometer. जो spectrophotometer होता है वो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है single beam इलेक्ट्रो spectrophotometer, ठीक है, और दूसरा वो होता है double beam spectrophotometer. ठीक है, अब देखिए single beam spectrophotometer देखिए, तो जो single beam spectrophotometer होता है इसमें 325 से लेके 325 से लेके एक हज़ार नैनो, एक हज़ार नैनोमीटर वेवलेंथ का मेजरमेंट किया जाता है। कितना? 325 से लेके 1000 नैनोमीटर वेवलेंथ का मेजरमेंट किया जा सकता है। ठीक है, इसमें क्या होता है? इसमें single photo cell and सिंगल लाइट सोर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। सिंगल फोटो सेल और सिंगल लाइट सोर्स का यूज़ करते हैं। और जो इसका लैंप होता है उसका जो फिलामेंट होता है वो किससे बना होता है, टंगस्टन का बना होता है। किससे बना होता है, टंगस्टन से बना होता है, ठीक है। इसमें लाइट ओनली सिंगल वे में पास आउट होती है। कौन से वे में, सिंगल वे में, सिंगल पाथवे में चलती है, ठीक है। इसमें एक साथ दो कलर सॉल्यूशन का ऑप्टिकल डेंसिटी का मेजरमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। जो single beam spectrophotometer है उसमें सिर्फ केवल एक ही एक ही कलर सॉल्यूशन को हम मेजरमेंट कर सकते हैं, दो कलर सॉल्यूशन को मेजरमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। अब देखिए components of single beam spectrophotometer. Components देखिए कौन कौन से यूज़ होते हैं। तो पहला होता है लाइट सोर्स, दूसरा होता है इंटेंस स्लिट, तीसरा होता है मोनोक्रोमैटिक फिल्टर, चौथा होता है एग्जिट स्लिट, पांचवा होता है क्यूवेट ट्यूब और छठा होता है फोटो सेल और लास्ट होता है रीडिंग सेल, ठीक है, जिससे हम क्या करते हैं, रीडिंग को नोट करते हैं। आगे देखिए, आगे है डबल बीम spectrophotometer, ठीक है, ये है डबल बीम spectrophotometer. क्या होता है डबल बीम spectrophotometer जो होता है, ठीक है, इसमें एक सौ पचासी, कितना, एक सौ पचासी वन यानी one eighty five to one thousand nanometer wavelength का मेजरमेंट किया जाता है। यानी एक सौ पचासी से एक हज़ार नैनोमीटर के वेवलेंथ का क्या करते हैं, मेजरमेंट करते हैं। लेकिन हम सिंगल में कितना करते थे, तीन सौ पच्चीस से एक हज़ार नैनोमीटर, लेकिन इसमें कम से कर सकते हैं, एक सौ पचासी से लेके एक हज़ार नैनोमीटर वेवलेंथ वाले का हम लोग मेजरमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें दो लाइट सोर्स का यूज़ करते हैं और दो फोटो सेल का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें मोनोक्रोमैटिक लाइट को टू पाथवे में पास आउट कराया जाता है, दो पाथवे में मोनोक्रोमैटिक लाइट को पास वे का, पा, कराया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें टू बीम प्रेजेंट होता है। कितने बीम प्रेजेंट होते हैं, इसमें दो बीम प्रेजेंट होते हैं, इस कारण इसको डबल बीम spectrophotometer बोला जाता है, ठीक है। इसमें एक बीम में रेफरेंस और दूसरे बीम में क्या होता है, सैंपल का रीडिंग लेते हैं। एक बीम में क्या होता है, रेफरेंस और दूसरे बीम में सैंपल का रीडिंग नोट करते हैं, ठीक है। अब इसका कंपोनेंट्स देखिए, तो इसमें light source, entrance slit, monochromatic light, exit slit और टू दो क्यूवेट्स ट्यूब लेते हैं, दो फोटो सेल लेते हैं और दो रीडिंग डिवाइस, जिससे हम क्या करते हैं, एक रेफरेंस का रीडिंग लेते हैं और एक सैंपल का रीडिंग लेते हैं, ठीक है। ये है डायग्राम किसका, डबल बीम spectrophotometer का, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये क्या है, लाइट सोर्स है, ठीक है। ये क्या है, ये स्लिट है, ठीक है। ये क्या है, ये है ये डायफ्राम है, ये क्या है, ये मोनोक्रोमेटिक फिल्टर है, ठीक है। मोनोक्रोमेटिक फिल्टर क्या करता है, एक ही लाइट को मेजरमेंट करता है, बाकी को क्या करता है, बाकी को रिफ्लेक्ट कर देता है, ठीक है। ये देखिए इसमें दो क्यूबेट ट्यूब का यूज़ करते हैं, इसका जो रिफ्लेक्टिंग पावर होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, बहुत कम होता है, ठीक है। और ये क्या है, ये आपको दो फोटो सेल देखने को मिल रहे होंगे। ये क्या करता है, ये लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में क्या करता है, कन्वर्ट करता है, ठीक है। देन उसके बाद हम यहाँ से क्या करते हैं, रीडिंग को नोट करते हैं, ठीक है। इस प्रकार से हम क्या करते हैं, spectrophotometer का यूज़ किया जाता है। आगे देखिए, आगे है इसका प्रोसीजर। इसका प्रोसीजर देखिए, सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले हम spectrophotometer को क-, क्या करेंगे, ऑन करेंगे, ठीक है। ऑन करने के बाद क्या होगा, लाइट सोर्स स्लिट के थ्रू क्या होगी, पास आउट होने लगेगी, ठीक है। पास आउट होने के बाद देन एंट्रेंस स्लिट से क्या होगा, लाइट सिंगल वे में पास आउट करेगी, ठीक है। एंट्रेंस स्लिट से क्या करेगी, इंटर करेगी और सिंगल वे में पास आउट होने लगेगी, ठीक है। पास आउट होने के बाद क्या होगा, उसके बाद मोनोक्रोमेटिक लाइट में आएगा, ठीक है। मोनोक्रोमेटिक फिल्टर में क्या आएगा, लाइट आएगा, ठीक है। Then monochromatic filter only one way में क्या करता है, ओनली वन कलर को क्या करेगा, मेजरमेंट करेगा और जो बाकी कलर रहेंगे उसको क्या करेगा, रिफ्लेक्ट कर देगा। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो एग्जिट स्लिट रहेगा उसमें क्या होगा, लाइट आएगा, जो क्या करेगा, ओनली सिंगल वेव लेंथ को पास आउट कराएगा, एक वेव लेंथ को क्या करेगा, पास आउट कराएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, उसके बाद क्या करेंगे, क्यूबेट ट्यूब को क्या होगा, लाइट पास आउट होगा, इसका जो रिफ्लेक्टिंग पावर होता है वो क्या होता है, बहुत कम होता है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद लाइट जो है वो फोटो सेल में आएगा। कहाँ पे आएगा, फोटो सेल में आएगा। यहाँ पे क्या होगा, जहाँ लाइट एनर्जी क्या होगा, लाइट एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। देन उसके बाद इलेक्ट्रिकल चार्ज के बेस पे हम क्या करेंगे, रीडिंग को नोट करेंगे, ठीक है। फिर से देखिए, ये है spectrophotometer. यहाँ पे क्या होगा, लाइट सोर्स होगा, यहाँ पे क्या है, ये है, ये स्लिट है, ठीक है। यहाँ से फिर मोनोक्रोमेटिक फिल्टर में जाएगा, मोनोक्रोमेटिक फिल्टर के बाद कहाँ जाएगा, फिर से एग्जिट स्लिट में जाएगा। देन उसके बाद क्यूबेट ट्यूब में जाएगा। क्यूबेट ट्यूब क्या करेगा, क्यूबेट ट्यूब का जो रिफ्लेक्टिंग पावर है उसमें सैंपल होता है, ठीक है, वो क्या करेगा, उसका रिफ्लेक्टिंग पावर कम होता है। देन फोटो सेल में जाएगा, उसका फोटो सेल क्या करेगा, लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके यहाँ पे रीडिंग को शो करेगा। अब देखिए इसका एप्लीकेशन, एप्लीकेशन ऑफ spectrophotometer, ठीक है। Spectrophotometer have many application, इसका बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं। पहला देखिए, पहला है केमिकल एनालिसिस। क्या करते हैं, केमिकल का एनालिसिस करते हैं। कैसे, spectrophotometer के हेल्प से अननोन सबस्टेंस को, किसको, जो सबस्टेंस हमको नहीं पता है उसको क्या किया जाता है, आइडेंटिफाई किया जाता है। और नोन सबस्टेंस के कंसंट्रेशन का मेजरमेंट किया जाता है। क्या किया जाता है, जो सबस्टेंस हमको पता है उसका कंसंट्रेशन का हम इसमें मेजरमेंट करते हैं। और ऑर्गेनिक कंपाउंड के स्ट्रक्चर का भी डिटर्मिनेशन भी किया जाता है, किसके थ्रू, spectrophotometer के थ्रू, ठीक है। नेक्स्ट है फूड एंड बेवरेज का एनालिसिस किया जाता है, ठीक है। देन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में spectrophotometer का यूज़ करते हैं और इन्वायरमेंटल टेस्टिंग के लिए भी स्पेक्ट्रोफोटो spectrophotometer का यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है मेडिकल डायग्नोसिस के लिए भी spectrophotometer का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हमने spectrophotometer को पूरा अच्छे से कवर किया, उसका प्रिंसिपल जाने, प्रोसीजर जाने, डबल बीम, सिंगल बीम सभी spectrophotometer को हमने कवर किया। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह का वीडियो हम डेली आपके लिए प्रोवाइड करते रहते हैं। Thank you.